जीहां दोस्तों स्वागत है आप सभी का सरकारी टुडे नियोज के ओफिशल यूट्यूब चैनल में दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी कुश कबरी है क्योंकि समाच कल्याण विभाग की और से निकाली गई है बंपर भरती है भारत की किसी भी राजजी या जिले में आप रते हैं तो आप सभी अभ्यारती महिला प्रोश मेल फिमेल लड़के लड़कियां जो है आवेधन कर सकते हैं और बिना परिक्षा के बिलकुल सीधी भड़ती है आपकी कोई भी एक्जाम नहीं होने वाली है मतलब बिना 15 जून 2024 आवेधन की अंतिम्तिती है 15 जून तक आपको अपलाई करना होगा तो अपलाई कैसे करना है चेन परिक्रिया क्या होगी संपुन जानकरी के लिए वीडियो में इंटर बने लेगा स्टेप बाई स्टेप आपको पूरी जानकरे देंगे और जल्दी से वीडियो को 60,000 रुपे महिना आपको वेतन मिल रहा है और कख्या आठवी से 10 वी, 12 वी और इसना तक पास सभी अभ्याटी जो है इस भरती के लिए आप वेतन भी कर सकते हैं और सब सची बात है आपकी कोई भी एक्जाम नहीं होगी सीधी भरती के माद्देम से आपको एक सरकारी नोक करके सर्च कर सकते हैं तो हम आ चुके हैं हमारी ओफिशल वापसाइट पर और आज हम बात करेंगे समाज कल्याण विभाग की नहीं भरती के बारे में जो की साल 2024 की नहीं भरती है जी हां दोस्तो सोचल वलफे डिपार्टमेंट समाज कल्याण के तरफ से भरती निकाली अबर सीमा 18 से लेकर के 45 सार रखी गई है और आई सीमा में छूट भी है वहीं चेन प्रकरिया में केवल आपका इंट्रिवू होगा आपकी कोई भी परिक्षण नहीं होगी सेलरी पावन सो से 20,200 रुपे महिना है और आविदा इशूल बिलकुर फी है योग्यता में कक्ष स्क्राइब जरू कीजएगा जहीं जे मरत